हेलो स्टूडेंट्स, मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। आज मैं आपको class 12 सब्जेक्ट अकाउंटेंसी के chapter issue of debentures from the book of TS Grewal का प्रैक्टिकल प्रॉब्लम नंबर 27 एंड 28 करवाने जा रहा हूं। स्टूडेंट्स ये देखिए, मेरे पास जो बुक है वो है class 12 की tsgrewal की बुक है, अकाउंटिंग फॉर कंपनीज का वॉल्यूम नंबर 2, जिसका एडिशन है 2021, उसका 27 और 28 क्वेश्चन। ये देखिए मेरे पास 27 क्वेश्चन issue of debentures में 27 क्वेश्चन कौन सा है? A company took a loan of 4 lakh from Bandhan Bank Limited and issued 8% debenture of 4 lakh as a collateral security. Explain how will the issue of debentures be dealt, ठीक है, with the bank in case in the company, in the books of company। ठीक है, तो ये क्वेश्चन करते हैं स्टूडेंट्स। आपको पता है कि इस क्वेश्चन में उसने बताया कि 4 लाख का लोन लिया, हमें उसमें जर्नल एंट्री जो करनी है या जो भी ट्रीटमेंट करना है वो लोन का नहीं करना, issue of debentures का करना है। तो उसको करने के दो तरीके हैं। हम पहले मैं लिखूंगा ये 27th question. उसने आपको पता है कि जब डिबेंचर्स इशू जब होते हैं कोलेटरल सिक्योरिटी के रूप में, तब दो तरीके से एंट्रीज होती हैं। एक तो होता है फर्स्ट मेथड, दूसरा सेकंड मेथड। फर्स्ट मेथड में विदाउट ओपनिंग या without passing journal entry, without passing journal entry, ठीक है, और एक विद पासिंग जर्नल एंट्री। तो मैं आपको दोनों तरीके से करके दिखा देता हूं, ठीक है। तो पहले मेथड के हिसाब से जर्नल एंट्री पास नहीं करनी, तो इस केस में हमें क्या बनाना होता है, इस केस में हमें सिर्फ बैलेंस शीट ही बनानी पड़ेगी। मैं आपको बताता हूं वो कैसे बनाएंगे हम। बैलेंस शीट का फॉर्मेट बनाइए आप मेरे सामने, मेरे साथ, ठीक है जी। तो बैलेंस शीट का फॉर्मेट ये रहा, उसमें केस 1 में ये बैलेंस शीट का फॉर्मेट मैं आपके सामने बना रहा हूँ, कंपनीज की बैलेंस शीट, ठीक है, ये रहा, और ये नोट टू अकाउंट, और नीचे आ जाएगा हमारा नोट टू अकाउंट में, ठीक है जी। तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ एक्सट्रैक्ट ऑफ बैलेंस शीट, ठीक है। तो यहाँ आ जाएगा हमारे पास पर्टिकुलर्स, यहाँ पे आ जाएगा क्या स्टूडेंट्स, पर्टिकुलर्स। तो ये आ जाएगा नोट नंबर, नोट नंबर में ये क्या आ जाएगा, यहाँ अमाउंट आ जाएगा, ठीक है जी। तो पहला हेड आपको पता क्या आता है, इक्विटीज एंड लायबिलिटीज आता है, ठीक है जी। तो इस केस में तो इसमें तो कोई इंफॉर्मेशन ही नहीं इसके बारे में। तो दूसरा हेड कौन सा होता है, non current liabilities. Non current liabilities के अंडर ये कहाँ पे आ रहा है, long term borrowings. Long term borrowings के अंडर ये आ रहा है। तो उसके में यहाँ मैं लिख लूँगा नोट नंबर 1, और वो 4 लाख का लोन है ना हमारे पास, तो उसकी डिटेल कहाँ दिखाते हैं हम, उसकी डिटेल दिखाएंगे नीचे नोट टू अकाउंट में। कहाँ दिखाएंगे बेटे, नोट्स टू अकाउंट में। तो पहला नोट है यहाँ पे लॉन्ग टर्म बोरिंग्स का, उसके अंडर हम क्या दिखाएंगे कि 4 लाख का लोन लिया है, ठीक है जी। उसके अंडर क्या दिखाएंगे हम कि 4 लाख का क्या लिया है हमने लोन। तो वो लोन कैसे दिखाएंगे, वो दिखाएंगे loan from Bandhan bank limited, ठीक है जी। वो कितने का आ जाएगा यहाँ पे, 4 लाख का। वो कितने का दिखा देंगे, 4 लाख का। और नीचे नरेशन में आ जाएगा सिर्फ secured by issue of 8% debentures of rupees 4 lakh, ठीक है जी, एज कलेक्ट्रल सिक्योरिटी। बस इसको इस तरीके से ही दिखाना है और कुछ नहीं करना। लोन हमने एक्चुअल में लिया हुआ है और सिर्फ ये बताना है कि हमने 8% 4 लाख रुपए के हिसाब से जो डिबेंचर हैं वो कलेक्ट्रल सिक्योरिटी के रूप में इशू किए हुए हैं, ठीक है जी। एक तो ये मेथड है, ठीक है, पहला मेथड तो ये है, क्योंकि इस क्वेश्चन में उसने नहीं बताया हम कि हाउ कौन सा तरीका का से करना है। उसने ये कहा how you will deal, तो मैं आपको दोनों तरीके से बता देता हूँ। ये तो था कि जब बैलेंस शीट में हम करते हैं without passing and journal entry, ठीक है जी। अब दूसरे केस में with passing a journal entry में कैसे होगा, विद पासिंग जर्नल एंट्री। तो इस केस में कैसे आएगा बेटे, इस केस में आएगा, यहाँ पे जर्नल का फॉर्मेट बना लेते हैं, ठीक है जी। वो तो वैसे ही बनेगा जैसे बनता है। तो इसमें जर्नल एंट्री में कौन सी आएगी, कोलेटरल सिक्योरिटी वाली ही करनी है ना हमें। Serial number, particulars, ledger folio, debit rupees, credit rupees. तो पहले में क्या आएगा, डिबेंचर, पहले नहीं एक ही एंट्री आएगी, debentures suspense account debited to, कितना परसेंट डिबेंचर है ये, 8% है ना, 8% डिबेंचर्स, 8% डिबेंचर्स। तो नरेशन में क्या आएगा, being 8% debentures for ₹4 lakh issued as collateral security, ठीक है बेटे, ये आ जाएगा। और ये कितना आ जाएगा, 4 लाख, ठीक है जी, ये 4 लाख रुपया यहाँ पे आ जाएगा। ओके, ये सेकंड मेथड था, बस इसका और कुछ नहीं करना। और इसको अगर हमने बैलेंस शीट में दिखाना हो, नेचुरली ये जर्नल एंट्री में गया तो सारा बैलेंस शीट के प्रोसेस में इसको कैसे दिखाना है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे बैलेंस शीट का ये फॉर्मेट बनाएंगे हम, ठीक है जी। यहाँ पे आ जाएगा particulars, extract of balance sheet, तो ये आएगा नोट नंबर, ये आ जाएगा बोलिए अमाउंट इन रुपीज। तो यहाँ पे सबसे पहले आएगा, आपको पता है क्या आएगा, इक्विटीज एंड लायबिलिटीज, उसमें तो कुछ नहीं आएगा। सेकंड आएगा नॉन करंट लायबिलिटीज, उसके अंडर क्या आएगा, लॉन्ग टर्म बोरिंग्स, उसके अंदर क्या आता है, लॉन्ग टर्म बोरिंग्स, ठीक है जी। और उसमें पहले में आ जाएगा ये 4 लाख रुपया। और नीचे हम क्या बनाएंगे, इसका note number, note to account बनाएंगे ना यहाँ पे, उसमें कैसे शो करते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो उसमें कैसे करेंगे शो, नोट्स टू अकाउंट्स में 1 नंबर में आएगा long term borrowings. Long term borrowings के अंडर सबसे पहले क्या लिखेंगे हम, लोन फ्रॉम बंधन बैंक, कितने का, 4 लाख रुपए का। तो ये फिगर तो बाहर आ जाएगी ऐसे की ऐसे ही। ओके, और दूसरा क्या है, 8% debentures issued as collateral security, तो वो कितने का है, 4 लाख का। और इसमें हम क्या करेंगे, लेस क्या कर देंगे, डिबेंचर सस्पेंस, और वो 4 लाख रुपए यहाँ माइनस करके जो सस्पेंस क्रेडिट साइड वाला था यहाँ पे फिगर 0 आ जाएगी और 4 लाख का लोन 4 लाख के रूप में ही शो हो गया। ठीक है जी। तो ये 27 क्वेश्चन है, इसको मैंने दोनों तरीकों से आपको करके दिखाया है। पहला जो तरीका था इसका without passing a journal entry, तो उसमें हमें सिर्फ लोन दिखाना होता है, एक्चुअल में जो लोन हमने लिया हुआ है, और जो कलेक्ट्रल सिक्योरिटीज के रूप में हमने डिबेंचर इशू किए हैं वो सिर्फ नोट नंबर में नीचे ऐसे शो करने होते हैं, secured by issue of 8% debentures of 4 lakh as collateral security, और यही लोन की अमाउंट ही दिखानी होती है जो ऊपर बैलेंस शीट में आ जाएगी नॉन करंट लाइबिलिटी के हेड के अंदर। ओके जी। और दूसरा तरीका क्या है, दूसरा मेथड क्या है, वो है by passing and opening entry. तो उसमें debenture suspense to debenture account कर देंगे 4 लाख से, और एक्सट्रैक्ट फ्रॉम बैलेंस शीट में नीचे आके बैलेंस शीट के में नॉन करंट लाइबिलिटीज के अंडर बैंक फ्रॉम जो loan from long term loan borrowing है वो तो 4 लाख आ जाएगा, और नीचे भी हम उसको ऐसे दिखा देंगे बंधन बैंक से 4 लाख का लोन लिया और 8% डिबेंचर इशू किए 4 लाख के, बट लेस कर देंगे डिबेंचर सस्पेंस 4 लाख से और ये फिगर जीरो हो जाएगी, और एक्चुअल लोन जो 4 लाख का था वो 4 लाख का ही शो हो गया। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए ये दोनों मैंडेटरी नहीं है, दोनों में से कोई एक करना था इस क्वेश्चन में, because उसने क्लियर नहीं किया था इसलिए मैंने आपको दोनों तरीके से समझा दिया। ओके जी, अब नेक्स्ट है 28th question. 28th question वो क्या कह रहा है, Best Barcode Limited took a loan of rupees 5 lakh from a bank, ठीक है जी, giving 6 lakh as 9% debenture as collateral security. Pass the necessary journal entries, issue of debentures if any, and show this loan in the balance sheet of the company। ठीक है, तो उसने हमें जब बता ही दिया कि जर्नल के हिसाब से करना है तो फिर हम जर्नल के हिसाब से ही करेंगे। तो चलिए आ जाइए, मैं आपको बताता हूँ कैसे शो करना है इसको। यहाँ तो जर्नल ही बनाना पड़ेगा ना हमें पहले, फिर ये जर्नल का तो आपको पता है, जर्नल का तो यही रहेगा, और उसने क्या कहा है, issue of debentures की ही एंट्री करनी है ना उसमें जर्नल में, लोन की तो करने को वो क्या ही नहीं रहा, तो हम इसी की ही एंट्री करेंगे। यहां आ जाएगा date, particulars, ledger folio, debit, credit, rupees, तो आ जाएगा in the books of Best Barcode Limited. ठीक है जी, ये आ जाएगा जर्नल। ठीक है जी, तो जर्नल में सबसे पहले हम ये करेंगे entry, debentures suspense account debited to 9% debentures, कितने रुपए के हैं, 6 लाख रुपए के, 6 लाख रुपए के ये हैं, 6 लाख। ठीक है, being 9% debentures issued as collateral security, collateral security. ठीक है बेटे, ये बात खत्म हो गई। अब इसको हमने कैसे दिखाना है, बैलेंस शीट में। इसको हमने कैसे दिखाना है बेटे, बैलेंस शीट में दिखाना है।
ओके, तो यहाँ आ जाएगा extract of balance sheet. Extract मतलब एक्सट्रैक्ट ऑफ बैलेंस शीट का मतलब पूरी बैलेंस शीट नहीं हम बना रहे, उसका एक्सट्रैक्ट ही दिखा रहे हैं, सिर्फ वो भाग जो हमें शो करने को कहा गया है, पूरी बैलेंस शीट नहीं बनानी। नोट नंबर, और ये आ जाएगा अमाउंट रुपीज। सबसे पहले हेड क्या आता है, इक्विटीज एंड लायबिलिटीज, ये तो खाली रहेगा, इसकी कोई इंफॉर्मेशन ना हमें है, तो ये आ जाएगा non current liabilities. Non current liabilities जो सेकंड हेड होता है उसके अंदर आ जाएगा long term borrowings. Long term borrowings में नोट नंबर 1, और लोन एक्चुअल में कितने का है, 5 लाख का। और इसको शो अब हमने किस में करना है, नोट नंबर में कैसे दिखाना है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। ठीक है जी, नोट नंबर को कैसे शो करना है ये देखिए। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा नोट्स टू accounts. पहले है हमारा ये पहला नोट नंबर ही यही है, पहला और आखिरी एक ही तो बनाना इसमें हमने। टर्म बोरिंग्स, इसके अंदर हमने जो लोन लिया हुआ है वो कौन सा है, लोन फ्रॉम अ बैंक, नाम नहीं दिया, लोन फ्रॉम अ बैंक, कितने का, 5 लाख रुपए का। ठीक है जी, कितने का बेटे, 5 लाख रुपए का लोन है, और वो तो ये दिखा दिया। और दूसरा हमने क्या किया था, एक और भी तो है ना, तो ये डिबेंचर जो इशू किए हुए हैं वो क्या हैं, 9% debentures issued as collateral security, तो वो कितने के हैं, 6 लाख रुपए के। और लेस क्या हो जाएगा, डिबेंचर सस्पेंस नील। ठीक है जी, बस ये दिखाना था हमें, because उसने हमें जर्नल एंट्री पास करने को बोला था ना, तो जर्नल एंट्री तो आ जाएगी debenture suspense account debited to 9% debenture, ये आ जाएगा 6 लाख का। और नीचे ये सारा कुछ बैलेंस शीट में भी हमें दिखाना होता है। लॉन्ग टर्म बोरिंग में 5 लाख एक्चुअल लोन तो 5 लाख का ही है, लोन फ्रॉम बैंक तो 5 लाख का ही है, और जो कोलेटरल सिक्योरिटीज के रूप में हमने 6 लाख रुपया इशू किया हुआ है वो लेस कर देंगे डिबेंचर सस्पेंस से, और ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। ठीक है जी, और इसी के साथ ये क्वेश्चन भी कंक्लूड होता है और मैं वीडियो भी कंक्लूड करता हूँ। I hope कि आपको अच्छी तरह समझ आ गया होगा। आप अगले क्वेश्चंस के लिए मेरे वीडियोस देखते रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ओके जी, डन।